Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Amit Atariwal. आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। रोजाना की तरह इंग्लिश से हिंदी Translation के लिए आज हम एक बहुत अच्छी स्टोरी लाए हैं जिसका टाइटल है द फ्लोक ऑफ स्पैरोज, गोरैया का झुंड। फ्लोक होता है झुंड और स्पैरोज होता है गोरैया, जो चिड़िया होती है। आज की इस स्टोरी में मैं आपको वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेट करके हिंदी उनकी नीचे लिखता चलूँगा, साथ ही सेंटेंस में जो वर्ब आई है और जो डिफ़िकल्ट वर्ड आए हैं उनके बारे में मैं डिटेल से बताता चलूँगा, उनका प्रोनाउंसिएशन भी और उनका हिंदी मीनिंग भी। तो शुरू करते हैं आज की स्टोरी। स्टोरी को शुरू करने से पहले बताना चाहता हूँ, हम रोजाना सुबह पाँच बजे अपने यूट्यूब चैनल पर इंग्लिश से हिंदी Translation और रीजनिंग की वीडियो इवनिंग में डालते रहते हैं और जीके की। अगर आप चाहते हैं हमारे यूट्यूब चैनल से इसी तरह की वीडियो मिलते रहें तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन दबा लीजिए ताकि किसी भी वीडियो को नोटिफिकेशन मिस ना हो। मैं यहाँ रीडिंग करना स्टार्ट करता हूँ, आप लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए। वन डे, एक दिन, एक दिन, a kite entered the farmland. A kite, kite पतंग भी होता है, काइट चील भी होता है, ठीक है। अब यहाँ क्या है, गोरैया का झुंड है, पक्षियों की बात चल रही है तो पतंग तो नहीं है, यहाँ ये चील है। ए काइट, एक चील, एक चील एंटर्ड द फार्मलैंड, फार्मलैंड होता है खेत, और एंटर प्रवेश किया। एक चील ने एंटर्ड प्रवेश किया, प्रवेश किया द फार्मलैंड एक खेत में, एक खेत में, इन विच, इन विच जिसमें, जिसमें a flock of sparrows lived peacefully, जिसमें ए फ्लोक, फ्लोक होता है झुंड, एक झुंड किस चीज का, ऑफ स्पैरोज गोरैयों का, गोरैयों का एक झुंड लिव्ड पीसफुल्ली शांति से रहता था, शांति से या आराम से, ठीक है, शांति से या आराम से, ओके, आराम से रहता था, रहता था। अब यहाँ क्या है, वर्ब की बी टू यूज हुई है, यहाँ भी बी टू यूज हुई है। घटना हमारी क्या है, पास्ट की है, तो इसलिए वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज होगी। एक बार इस सेंटेंस को समझ लेते हैं। वन डे, एक दिन, ए काइट एंटर्ड, ए काइट एक चील ने, एंटर्ड प्रवेश किया, ठीक है, वर्ब की सेकंड फॉर्म, द फार्मलैंड खेत में, इन विच, इन विच मतलब जिसमें, उस खेत की बात चल रही है, उस खेत में, इन विच जिसमें, ए फ्लोक ऑफ स्पैरोज मतलब एक गोरैयों का झुंड, लिव्ड पीसफुल्ली शांति से रहता था। The kite was looking for food, looking for होता है खोजना, ठीक है, ये हमारी फ्रेजल वर्ब है। द काइट वह चील, ठीक है, जिसकी बात ऊपर चल रही है, डेफिनेट आर्टिकल यूज हुआ है क्योंकि जिस चील की ऊपर बात हुई है उसी की हम यहाँ कर रहे हैं। ओके, द चील वह चील, वाज लुकिंग, वाज आया है और उसके बाद I N G, तो ये क्या है, पास्ट कंटिन्यूअस। द काइट, वह चील, वाज लुकिंग खोज रही थी, लुक फॉर होता है खोजना या ढूंढना, वाज लुकिंग फॉर फूड, खाना तलाश रही थी, खाना तलाश रही थी, फूड होता है खाना। The sparrows were scared, sparrows गोरैया, गोरैया वर स्केयर्ड, जो गोरैया थी वो डरी हुई थी, गोरैया डरी हुई थी, ठीक है। स्पैरोज है तो ये क्या है, काफ़ी सारी गोरैया हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ थी के ऊपर बिंदी लगा दी, इससे क्या पता चल रहा है, इससे ये पता चल रहा है काफ़ी सारी है, और यहाँ एस भी लगा हुआ है। स्पैरो होता है सिंगल गोरैया, ठीक है। अब जब इसमें एस लगा है तो प्लूरल हो गई, उसी के हिसाब से यहाँ वर्ब आई है, और स्केयर्ड होता है डरी हुई या डरा हुआ, ये हमारा एडजेक्टिव है, कोई एक्शन नहीं है, तो इसलिए क्या है यहाँ सिंपल पास्ट की वर्ब लगा दी प्लूरल फॉर्म में। द स्पैरोज वर स्केयर्ड, जो गोरैया थी वो डरी हुई थी, सो इसलिए they began to hide themselves, so इसलिए दे बे बिगेन लगे, हाइड छिपाने, देमसेल्फ खुद को। एक बार समझ लेते हैं। सो इसलिए they began to hide themselves, इसलिए वे खुद को छिपाने लगे। One of the sparrows suggested that, one of the sparrows मतलब वन, एक की बात चल रही है, ऑफ द स्पैरोज काफ़ी सारी गोरैयों में से, ठीक है, उनमें से हम लिख सकते हैं, उनमें से एक गोरैया ने, एक, एक गोरैया ने सजेस्टेड सुझाव दिया, सुझाव दिया, क्या सुझाव दिया, that they seek advice from the hawk, that की दे सिक एडवाइस उन्हें सलाह मांगनी चाहिए या ढूंढनी चाहिए, सिक होता है खोजना, दे उन्हें सिक एडवाइस सलाह मांगनी चाहिए, मांगनी चाहिए, फ्रॉम द हॉक, हॉक क्या होता है, बाज से, बाज से। एक बार समझ लेते हैं। वन ऑफ द स्पैरोज उनमें से एक गोरैया ने, ठीक है, सजेस्टेड सुझाव दिया, दैट की दे सिक एडवाइस उन्हें सलाह मांगनी चाहिए, सिक मांगना या खोजना, फ्रॉम द हॉक बाज से। The oldest sparrow went to the hawk and said, the oldest मतलब सबसे बुजुर्ग, द ओल्डेस्ट सबसे बुजुर्ग स्पैरो, स्पैरो गोरैया ने, ठीक है, सबसे बुजुर्ग गोरैया बेंट गई टू द होक, किसके पास, बाज के पास, बाज के पास, ठीक है, टू यहाँ पास के अर्थ में यूज हुआ है। एंड सैड और, और कहा, क्या कहा एक बार समझ लेते हैं। द ओल्डेस्ट स्पैरो, सबसे बुजुर्ग गोरैया, बेंट टू द होक, बाज के पास गई, एंड सैड और कहा, ब्रदर प्लीज हेल्प अस, भाई प्लीज हेल्प अस, हमारी मदद करो। Okay, brother please help us, भाई हमारी मदद करो। Come kill this kite, come आओ, किल दिस काइट और इस चील को मार दो। कम आओ, किल दिस काइट और क्या, इस चील को, इस चील को मार दो, इस चील को मार दो। ओके, वी वर स्केयर्ड, हम डरे हुए हैं, ठीक है, वी वर स्केयर्ड, हम डरे हुए हैं, हम डरे हुए हैं, ठीक है। ये सेंटेंस ऊपर भी यूज हुआ है। इंग्लिश में क्या है, सेम आता है, बर स्केयर्ड बर स्केयर्ड, ठीक है, वहाँ स्पैरो है और यहाँ बी है। अगर आप कंटिन्यू रहेंगे तो आपके लिए कुछ डिफिकल्ट नहीं है। It will kill the other sparrows in the farmland. It will kill, यह मार देगा, यह मार देगी, अदर स्पैरोज अन्य जो बाकी थी, अन्य गोरैयों को, अन्य गोरैयों को मार दे गई, इन द फार्मलैंड खेत में, ठीक है। एक बार समझ लेते हैं। ब्रदर प्लीज़ हेल्प अस, भाई हमारी मदद करो। कम आओ, किल दिस काइट और इस चील को मार दो। वी वर स्केयर्ड, हम डरे हुए हैं, ठीक है। It will kill the other sparrows in the farmland. It will, will आया है, बिल के साथ किल आया है, किल क्या है, फर्स्ट फॉर्म है। इट विल किल, यह मार देगी, द अदर स्पैरोज, अन्य जो अन्य या बाकी गोरैया हैं उन गोरैयों को, इन द फार्मलैंड खेत में। द होक एग्रीड, वह बाज, वह बाज सहमत हो गया, वह बाज सहमत हो गया, टू हेल्प द स्पैरोज, गोरैयों की गोरैयों की सहायता के लिए, सहायता के लिए, and ended up killing the kite, और, और एंडेड अप समाप्त कर दिया, समाप्त कर दिया, ठीक है, किलिंग मारकर, द काइट, द काइट चील को, ठीक है, चील को, टू हेल्प द स्पैरो गोरैयों की सहायता के लिए, एंड एंडेड अप और समाप्त कर दिया, किलिंग द काइट चील को मारकर। The sparrows were finally happy, जो वो गोरैये थीं, गोरैया खुश थीं, गोरैया खुश थीं, ओके, फाइनली आखिरकार, आखिरकार। अब खुश क्या है यहाँ, हैप्पी है, ठीक है, थी क्या है, वर्ब है, और गोरैया क्या है, स्पैरो है। ओके, समझ गए, एक बार देख लेते हैं। The sparrows were finally happy, गोरैया वर माने थी, फाइनली आखिरकार, हैप्पी खुश, गोरैया आखिरकार खुश थी। सम डेज लेटर कुछ दिन बाद, कुछ दिनों बाद, the hawk came to the sparrows and said, the hawk बाज, ठीक है, came to the sparrows, came आया, टू द स्पैरोज कहाँ आया, स्पैरो होता है गोरैया, गोरैया के पास, ठीक है। केम टू, जहाँ भी केम टू आए तो इसका मतलब, कम टू का मतलब होता है कहीं आना, ठीक है। द हॉक केम टू, बाज आया, टू द स्पैरो गोरैया के पास, एंड सेड और, और कहा, क्या कहा, I helped you by killing the kite, I helped you मैंने सहायता की या मदद की, मैंने मदद की, ठीक है, यू तुम्हारी, by killing the kite, by killing मारकर, द काइट चील को, चील को। ओके, एक बार समझ लेते हैं। The hawk came to sparrows, जो बाज था वो गोरैयों के पास आया, एंड सेड और कहा, I helped you by killing the kite, मैंने आपकी मदद की है, बाय किलिंग मारकर, द काइट चील को। Now you have to send one sparrow for my meal every day. Now अब, अब यू हैव टू सेंड, आपको भेजना पड़ेगा, भेजना पड़ेगा वन स्पैरो एक गोरैया को, फॉर माई मील मेरे भोजन के लिए, भोजन के लिए। ये मेल नहीं है, ये मील है, मील होता है भोजन, एवरी डे रोजाना, ठीक है। अब एक बार समझ लेते हैं। Now you have to send, now अब, you have to, have to क्या है, बाध्यता दर्शाता है और सिंपल प्रेजेंट का है। नाउ अब, यू हैव टू सेंड आपको भेजना पड़ेगा, वन स्पैरो एक गोरैया को, फ्रॉम माई मील। अब एक बार इसे समझ लेते हैं। नाउ अब, you have to send, have to क्या है, हैव टू बाध्यता दर्शाता है और सिंपल प्रेजेंट का है, ठीक है। यू हैव टू सेंड आपको भेजना पड़ेगा, वन स्पैरो एक गोरैया को, for my meal every day मेरे भोजन के लिए रोजाना, और एल्स नहीं तो, ठीक है, और एल्स नहीं तो, आई के साथ ये आइल जो लिख रहा है ये आई विल है, इसे हम पूरा लिखेंगे तो ये क्या लिखा जाएगा, आई विल, यहाँ कॉन्ट्रैक्शन फॉर्म है। और एल्स नहीं तो, आई विल मैं, ठीक है, आई विल कम मैं आऊँगा, ठीक है, मैं आऊँगा, and kill all of you और आप सभी को मार दूंगा, ठीक है, आप सभी को मार दूंगा। Okay, now the sparrows were in trouble, now अब, द स्पैरोज गोरैया, ठीक है, वर इन ट्रबल मुसीबत में थे, मुसीबत में थे। Now the sparrows were in trouble, अब गोरैया मुसीबत में थे। As the hawk was too powerful, as चूंकि, एज चूंकि, the hawk was too powerful, बाज और वाज माने था, टू पावरफुल अधिक, पावरफुल शक्तिशाली, शक्तिशाली। एक बार समझ लेते हैं। Now the sparrows were in trouble, अब ये जो गोरैये थी वो मुसीबत में थी, ट्रबल होता है मुसीबत। As the hawk was too powerful, चूंकि बाज क्या था, अधिक शक्तिशाली था, ठीक है। They understood that they killed a harmless kite, they understood वे समझ गए, वे समझ गए दैट की दे किल्ड उन्होंने मार दिया, उन्होंने मार दिया ए हार्मलेस काइट एक हानि रहित, हानि रहित चील को। Okay, which is why, which is why होता है जिसकी वजह से, जिसकी वजह से they were in this trouble वे थे इन दिस ट्रबल इस समस्या में। एक बार समझ लेते हैं। दे अंडरस्टूड दैट बे, दे माने बे, अंडरस्टूड समझ गए, दैट की दे किल्ड उन्होंने मार दिया ए हार्मलेस काइट, हार्मलेस होता है नुकसान रहित या हानि रहित, ए हार्मलेस काइट एक हानि रहित चील को, which is why, which is why होता है जिसकी वजह से, they were in this trouble वे इस समस्या में थे। मोरल, अब मोरल क्या है, if you hurt someone, moral, moral होता है शिक्षा, ठीक है, शिक्षा। इफ़ यू हर्ट समवन, यदि आप किसी को, आप किसी को हानि पहुंचाएंगे, ठीक है, यू विल बी हर्ट, आपको भी हानि ही होगी, ठीक है, आपको भी हानि ही होगी। ओके, तो ये थी हमारी आज की स्टोरी। आशा करता हूँ अच्छी लगी होगी। लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। Thanks for watching this video. Have a nice day.